हलो गाईज आप सब्सक्राइब बहुत बहुत स्वागत है MKM Tech Talk YouTube चन्द के एक तमिन्या और फ्रेशक एपिसोड में गाईज आज की जो फीडियो है इस वाले फीडियो में मैं आप लोगों को बताने बाला हूँ HTML Code जाने बिना आप कैसे एक खुद का वेबसाइट बिल्ड कर सकते हैं हाँ गाईज, HTML Code जाने बिना आप एक खुद का वेबसाइट बना सकते हैं और यह बहुत ही आसान तरीके का तो कैसे और कहां से आप यह बनाएंगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और एक रिक्वेस्ट करूंगे कि यानल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमको थोड़ा मोडिवसर मिल जाए वीडियो बनाने की तो चले गाइस शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो तो गाइस जहां से हम एस्टीमल को जाने विना एक वेबसाइट को बिल्ड कर सकते हैं और गूगल का एक प्रॉडक्त है जिसको हम ब्लॉगर क्याते हैं हाँ यहां पर जितना सारा टाइप करोगे और आटमेटिकली हो जाएगा तो आपको जिस टाइप करके आपना पोस्ट या फिर आर्टिकल जो भी है जो भी आप कहते हैं उसको लिखना पड़ता है और आप कहीं से भी लिख सकते हैं चाहे वाटपैड हो चाहे नोटपैड हो चाहे मतलब आपका जो वाड़ आफिस हो कहीं से भी डिजाइन करके लिख सकते हैं कुछ भी करके आप लिख सकते हैं में लिंक टाल दूँगा आप वहां से ट्रेक्ट ली जाके ब्लॉगर पे पहुंच जाएंगे तो ब्लॉगर पर आपको सिंपली साइन निकल लेना है अपना जो जीमेल अकाउंट से साइन कर लेना करने के बाद कुछ इस ब्लॉगर पेख्रेश करना थिए कला से बहुत चूज्स कर सकते हैं यहां से निखे बहुत सरे थीम आपको दिया हुआ मिलेगा और मतलब थीम को मैनेच भी किया जाकता था उसके बारे मैं अलग से वीडियो बनाओंगा एक ही वीडियो में अगर मैं पूरा बताऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा होता जाएगा और आता रहोंगा अगर आपका response आता रहे तो तो गाई सिंपिल आपका जो ब्लॉगर का title होगा वो title पर लिखते ना है जैसे मैं यहाँ यहाँ पर लिखते था हूँ mcam tech talk तो mcam tech talk लिक पाद यहाँ पर नीचे जो address है और मैं देता हूँ mcam tech talk dot in तो यहाँ पर जो address है अगर यह available है तो available लिखा हुआ आएगा अगर नहीं है तो not available लिखा हुआ आएगा या फिर कोई use कर रहा है ऐसा लिखा हुआ आएगा तो आपको यहाँ पर simply कुछ changes कर लेना है जैसे 123211 ऐसा नमबर देके changes कर सकते हैं या फिर आप निशे भ्लॉग इउस्कर सकते हैं मतलब बीच इमेंसे ញसकirsin कर सकते हैं इसको फिर क्रेत करता मीषे आप विद्राइब लिख सकते हैं तो आपको सिंप्लिए यह उपर कर लेट कॉनर में जो नियो पोस्ट देवागा वहाँ पे क्लिक करना होगा नियो पोस्ट क्लिक करने के बाद आपका पोस्ट का टाइडल देना होगा उसके पाथ आप जो चाहें यहां पर जैसे मज़ी लि सब्सक्राइब कर लो तो गाइस इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नया सा टॉपिक के साथ